इसे इंडियन स्पेस प्रोग्राम की शुरुआत अंकित किया गया था 1965 में स्पेस साइंस एंड टेकनोलोजी सेंटर को थुमबा में स्थाफित किया गया था 1968 में एक्सपेरिमेंट सैटलाइट कम्मिनिकेशन आर्थ स्टेशन को एहंदावाद गुजराद में स्थाफित किया गया यहां आज भी सैटलाइट बनते हैं 1979 में इसरो बन जाने के बाद 1971 में तीश दावन स्पेस सेंटर कोशीरी हरिकोटा अंदरप्र देश में बनाया गया 1975 को पहला भारतिय सैटलाइट आर्यवत को अंतरिक्ष में स्थाफित किया गया यह मील का पत्थर सावित हुआ भारत के अंतरिक्ष कारिक्रोमों के लिए क्योंकि इसे पूरें तब भारत में बनाया गया था और रशिया की मदद से अंतरिक्ष में बेजा गया था 1989 में पहले रिमोट सैंसिंग सैटलाइट का परियो किया गया इसे भी भारत में बनाया गया था इसका नाम बासकरवन रखा गया था